दोस्तों, America हो, यूरोप हो, एशिया हो, सब जगह के मार्केट आज कमजोर थे, लेकिन भारत का मार्केट मजबूती से खड़ा हुआ था। बाद में बंद होते होते कमजोर हो गया, वो बात अलग है, लेकिन फिर भी गिरावट नहीं आई। तो उसका कारण सिर्फ यह था कि भाई साहब हमारे यहाँ budget था। लेकिन दोस्तों, जो America से सर्द हवाएं आ रही हैं उसके कारण हमारे देश में शीतलहर का प्रकोप आपको आगामी एक दो दिनों में देखने को मिल सकता है। कारण यह है कि America में ब्याज दरें काटने का निर्णय टाल दिया गया है। मार्च महीने में सब लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि फेडरल रिजर्व ब्याज दरें काटेगा, किंतु उनका कहना है कि अब हमें कोई तेजाई नहीं है, हम समय लेंगे, आराम से निर्णय लेंगे। मतलब लालच में आकर जिन लोगों ने जल्दबाजी में ब्याज दरों के कटने की उम्मीद लगा रखी थी, शेयर बटोर रखे थे, आज उनके पांव ठंडे पड़ गए, Share Market टूट गया। यहाँ तक कि टेक्नोलॉजी स्टॉक्स में भी कमजोरी आई है। परिणाम स्वरूप भारत में IT stocks कमजोर हैं, गिरावट आ रही है। हमारा मान्यवर कहना फिर भी यही रहेगा, अगर IT stocks में पिछले एक दो महीनों में गिरावट आती है तो वो सुनहरा मौका होगा मध्यम से लंबी अवधि के लिए अच्छा माल सस्ते दाम में खरीदने का, क्योंकि भले ही मार्च में फेड ब्याज दरें नहीं काटे, कुछ महीनों बाद साल के अंत में America में राष्ट्रपति चुनाव हैं, उस, उसके कम से कम छह महीने पहले ब्याज दरें फेडरल रिजर्व को काटनी पड़ सकती हैं। इसलिए आशा पर आसमान टिकाए रखिए। रही बात दोस्तों budget की, तो उसके पहले ही आप निफ्टी इंडेक्स का चार्ट देख लीजिए, ऊपरी लेवल पर आपको राउंडिंग टॉप फॉर्मेशन का निर्माण दिख जाएगा। मतलब मार्केट गिरावट की तैयारी पहले से करे बैठा है। ऊपरी लेवल पर बड़े निवेशकों ने अपना माल पब्लिक को बेचा है, वो भी महंगे दाम पर। चार्ट फॉर्मेशन चिल्ला चिल्ला कर यह कह रही है, इसलिए आगामी दो महीनों में मार्केट गिर सकता है। इस आशंका के प्रति जागरूक रहिए। वैसे ये नेगेटिव व्यू हम कोई आज से साझा नहीं कर रहे हैं, लगातार हमारा यही कहना रहा है। बीच-बीच में जो धोखा देने वाले उछाल आए हैं उनके दौरान भी हमने यही कहा है कि भाई साहब अच्छे शेयर्स में निवेशित बने रहें। जहां-जहां आपको लगता है कि अच्छा प्रॉफिट हो गया है, उछाल की संभावनाएं कम हैं, वहां पर आप प्रॉफिट बुक करें, ये हम कहते रहे हैं। इसलिए अभी भी निवेदन है आपसे कि ऊपरी दाम पर अनाप शनाप माल किसी भी दाम पर खरीदने से परहेज करें, फायदे में रहेंगे आप। रही बात डिफेंस की, तो आप देख लीजिए जनरल एटॉमिक्स के द्वारा बनाए गए जो प्रीडेटर बी आर्म्ड ड्रोन्स हैं उनकी सेल को हरी झंडी मिल गई है। कुछ ही घंटों में भारत को ऑफिशियली बताया जाने वाला है। साथ में जी के इंजन भी भारत में बनाने के लिए कार्यक्रम आगे बढ़ रहा है।
डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग के सेक्टर में भारत मजबूती से खड़ा हुआ है, इसलिए आगामी एक दो महीनों में अगर Defence stocks भी नीचे आते हैं, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स हो, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स हो, भारत डायनेमिक्स हो, मझगांव डॉक्स हो, कोचिन शिपयार्ड हो, एल एन टी हो, महिंद्रा एंड महिंद्रा हो, अशोक लेलैंड हो, सब पर नजर रखिए। जो कंपनी पसंद आती है आगामी महीनों में अच्छा माल सस्ते दाम में खरीदने के मौके मिलते रहेंगे। उनका लाभ उठाने के लिए जरूरी कलाएं सीख लीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके Atmanirbhar investor futures and options course अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।